नमस्कार दोस्तों, मध्य प्रदेश में भारी बरसात की गतिविधियों के साथ कोहरे की चादर देखने को मिल रही है। तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला उतार चढ़ाव जारी है और मध्य प्रदेश के अनेक इलाकों पर बयालीस से अधिक जिलों में दोस्तों आज बरसात की संभावना जताई है। तो कैसा रहेगा एमपी का मौसम? जबलपुर, कटनी, भोपाल, सीधी, बड़वानी, ग्वालियर, धार, उज्जैन, हरदा, शिवपुरी, मंदसौर, रायसेन, शाजापुर, विदिशा, श्योपुर, अशोकनगर, सतना, गुना, खंडवा, डिंडोरी, होशंगाबाद समेत किसी भी ज़िले, गाँव शहर में रहते पूरे मध्य प्रदेश के तो इस वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कि आप एमपी के कौन से ज़िले, गाँव शहर में रहते हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश में जो है बताया जा रही कि लगातार ठंड बढ़ती हुई नज़र आ रही है। मध्य प्रदेश के विभिन्न हिस्सों में बरसात की गतिविधियों के साथ कोहरे को लेकर अलर्ट जताया जा रहा है। ताज़ा जानकारी के मुताबिक मध्य प्रदेश में ठंड के साथ बारिश और कोहरे का सिलसिला जारी है। प्रदेश में कई इलाकों पर भारी बरसात हुई और कुछ दिन कड़ाके की सर्दी पड़ने के आसार है। अभी दोस्तों दिसंबर तक बादल छाए रहेंगे, न्यूनतम तापमान और अधिकतम तापमान में गिरावट होगी। मौसम विभाग की माने तो बयालीस जिलों में दोस्तों जो है आज बरसात होने की संभावना है। इसमें जबलपुर, भोपाल, नर्मदापुरम, संभाग के साथ साथ यहाँ पर दोस्तों जो है दमोह, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, बुरहानपुर ज़िले में गरज चमक के साथ बरसात हो सकती है। पश्चिम विक्षोभ के सक्रिय रहने के कारण मध्य प्रदेश में बारिश का दौर जारी है और मध्य प्रदेश मौसम विभाग की माने तो रीवा, सीधी, शहडोल, सिंगरौली, अनूपपुर, खरगोन और पन्ना, बड़वानी, अलीराजपुर, धार, इंदौर, उज्जैन, देवास, आगर मालवा, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, झाबुआ, रतलाम, मंदसौर समेत कई कहीं पर हल्की तो कई कहीं पर मध्यम से तेज बरसात होगी। उतार चढ़ाव जारी रहेगा और बादलों के वजह के साथ पूरे मध्य प्रदेश का मौसम बदलेगा। तेईस से अधिक जिलों में अलर्ट भी जारी किया गया और यहाँ पर दोस्तों फ़्लाइट लेट होने लग गए, ट्रेनें जो है अब लेट चल रही है, कई जगहों पर रेलवे बाधित हुए तो कुछ जगहों पर मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा जगहों पर इंदौर में सत्रह ग्वालियर में सोलह जबलपुर में अठारह के करीब तापमान आते हुए नज़र आ रहा है। अगले 24 से 48 घंटों के दौरान भी मध्य प्रदेश में तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला देखने को मिल सकता है। यहाँ पर बादल भी छाए रहेंगे और मध्य प्रदेश में बरसात का दौर दोस्तों जो है थम ही नहीं रहा है। इसी वजह से कोहरे का चादर भी देखने को मिल रही है। रीवा, सीधी, सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, पन्ना, खरगोन, बड़वानी, अलीराजपुर, धार, इंदौर, उज्जैन, देवास, आगर मालवा, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच में कम से कम बरसात के समान और प्रदेश में सबसे अधिक तापमान उनतीस डिग्री सेल्सियस था, जब से सबकी कम दोस्तों सबसे कम जो है दस पॉइंट दो डिग्री रायसेन पे आ चुका है। अब 24 से 48 घंटों के दौरान दिसंबर के पहले सप्ताह में मौसम बदला बदला सा है। लगभग दोस्तों अगले 24 से 48 घंटों के दौरान और भी ज़्यादा मिला जुला मौसम रहने के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा और मौसम में ठंडक के साथ बादलों के अवधि के साथ मौसम में हलचल होते हुए भी नज़र आएगी। मध्य प्रदेश वासियों को दोस्तों तेज़ी से तापमान में गिरावट आते हुए नज़र आएगी। आज रात तक और भी ज़्यादा ठंड पड़ेगा। नरसिंहपुर में सर्वाधिक छत्तीस मिलीमीटर पानी बरस गया। पचमढ़ी में बाईस मिलीमीटर, खंडवा में इक्कीस मिलीमीटर, सीधी में बीस मिलीमीटर, बैतूल में अठारह मिलीमीटर, दमोह में सत्रह मिलीमीटर, जबलपुर में चौदह पॉइंट आठ मिलीमीटर, गुना में चौदह पॉइंट आठ, नर्मदापुरम में दस पॉइंट पांच मिलीमीटर बरसात हुई है। इसके अलावा टीकमगढ़, सतना, नौगांव, खजुराहो और उमरिया, रीवा, शिवपुरी, रतलाम, भोपाल समेत ग्वालियर, इंदौर, मंडला समेत कई जगहों पर बरसात हुई और मौसम मिला जुला भी रिकॉर्ड किया जा रहा है। साथ में दोस्तों मध्य प्रदेश में प्रमुख स्थानों पर उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ भोपाल में अठारह ग्वालियर में सत्रह, इंदौर में अठारह और जबलपुर में अठारह डिग्री के करीब तापमान है और मौसम विभाग की माने तो यहाँ पर ऑरेंज अलर्ट भी जारी किया गया। भारी बरसात की गतिविधियों के साथ सीहोर, राजगढ़, बैतूल, नर्मदापुरम जिलों में ओलावृष्टि होने के आसार है। इसी के साथ दोस्तों रीवा संभाग के जिलों के अलावा हरदा, विदिशा, उमरिया, शहडोल, जबलपुर, कटनी, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा और दमोह, सागर, भोपाल, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, धार, देवास, इंदौर, शाजापुर और मंदसौर, गुना, अशोकनगर, अनूपपुर, छतरपुर, पन्ना, सिवनी, टीकमगढ़ में गरज चमक के साथ बरसात हो सकती है। मौसम में बदलाव, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और मध्य प्रदेश में तेज हवाओं के साथ परिवर्तन देखने को मिलेगा। आप दोस्तों मध्य प्रदेश के कौन से ज़िले, गाँव या शहर में रहते हो और आपके यहाँ पर बरसात की गतिविधियाँ हुई कि नहीं और मौसम में परिवर्तन देखने को मिला कि नहीं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। इसी के साथ दोस्तों और भी ज्यादा हलचल होते हुए नजर आ सकती है। मौसम में ठंडक भी रहेगा, परिवर्तन भी देखने को मिलेगा और दमोह, टीकमगढ़ समेत ज्यादातर इलाकों पर दोस्तों अब कोहरे की चादर के साथ मौसम बदलाव और उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ परिवर्तन भी देखने को मिल सकता है। आप एमपी में कहां पर रहते कमेंट करके जरूर बताना। वही दोस्तों एक एक जिले की बात की जाए तो जबलपुर में 19-20 रात के समय तो दिन के समय सत्ताईस अट्ठाईस के करीब तापमान रहेगा। बादल छाए रहेंगे, छिटपुट बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रहने, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार है। कटनी में उन्नीस बीस रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है। तेज हवाओं के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला और बादलों के वजह के साथ बदलाव और मौसम में ठंडक भी जरूर देखने को मिलेगा। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर भोपाल की बात किया तो भोपाल में मौसम बदल सकता है, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। रात के समय अठारह उन्नीस तो दिन के समय दोस्तों मौसम में हलचल होने के साथ परिवर्तन होगा। पच्चीस छब्बीस के करीब तापमान, बादलों के अवधि के साथ बदलाव और मौसम में ठंडक के साथ मौसम मिला जुला और गुरुवार तक हल्की बूंदाबूंदी होगी। सीधी में दोस्तों बादलों की अवधि जारी अठारह उन्नीस रात के समय तो दिन के समय छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाए मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और बादलों की अवधि के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला भी देखने को मिल सकता है। वही दोस्तों यहाँ पर बड़वानी की बात करें तो इक्कीस बाईस रात के समय तो दिन के समय सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाए रहेंगे, हल्की बूंदाबूंदी होगी, बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी, मौसम में ठंडक के साथ मौसम मिला जुला भी देखने को मिल सकता है। ग्वालियर में सोलह सत्रह रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस बादल छाए रहेंगे, सोमवार से हल्की बूंदाबूंदी होगी, बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी, मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला रहने के आसार भी देखने को मिलेंगे। इसी के साथ धार में बताया जा रहा है कि दोस्तों उन्नीस बीस रात के समय तो दिन के समय पच्चीस छब्बीस सत्ताईस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और बादलों के अजय के साथ बदलाव जरूर देखने को मिलेगा। कुछ जगहों पर हल्की बूंदाबूंदी होगी तो कुछ जगहों पर और भी ज्यादा ठंडा सोना रहने के आसार देखने को मिल सकते हैं। वही दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि पूरे के पूरे उज्जैन का मौसम बदलेगा, बादल छाए रहेंगे अठारह उन्नीस बीस रात के समय तो दिन में चौबीस पच्चीस बादलों के अवधि के साथ मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन और मौसम मिला जुला भी देखने को मिल सकता है। वह हरदा की बात करें तो दोस्तों उन्नीस बीस रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है, बादलों के अवधि के साथ परिवर्तन होगा, मौसम ठंडा सोना और मिला जुला भी देखने को मिल सकता है। वही उतार चढ़ाव जारी रहने के साथ बदला बदला सा मौसम देखने को मिलेगा।
वही शिवपुरी की बात करें तो सत्रह अठारह रात के समय दिन में तेईस चौबीस, तीन दिन हल्की से अच्छी बरसात हो सकती है। बादल छाएंगे, बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक रहेगा। अधिकतम तापमान में दोस्तों भारी गिरावट हो सकती है बरसात की गतिविधियों के कारण। मंदसौर में उन्नीस बीस रात के समय दिन में चौबीस पच्चीस, तीन दिन हल्की से अच्छी बरसात होगी। बूंदाबूंदी जारी रहेगी, बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक है। मौसम मिला जुला रहेगा, परिवर्तन देखने को मिलेगा, उतार चढ़ाव भी जारी रहेगा और तेज हवाओं के साथ बदलाव होगा। रायसेन की बात करें तो अठारह उन्नीस रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक है। बादलों के वजह के साथ परिवर्तन होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा और मौसम में बदलाव के साथ और भी ज्यादा तापमान में गिरावट देखने को मिलेगी। वही दोस्तों यहाँ पर बताया जा रहा है कि शाजापुर में उन्नीस बीस रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक है, उतार चढ़ाव जारी और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन के साथ मौसम मिला जुला और ठंडा सोना देखने को मिलेगा। विदिशा में अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक है, उतार चढ़ाव जारी है और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन देखने को मिल सकता है। श्योपुर की बात करें तो अठारह उन्नीस रात के समय तो दिन के समय छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाएंगे, छिटपुट बरसात, बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और मौसम मिला जुला रहेगा। अशोकनगर की बात करें तो अठारह उन्नीस रात के समय दिन में तेईस चौबीस बादल छाएंगे, उतार चढ़ाव जारी है और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन के साथ मौसम ठंडा सोना रहेगा। वही दोस्तों सतना में अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस पूरे सात दिन बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और मौसम मिला जुला रहने के साथ और भी ज्यादा परिवर्तन देखने को मिलेगा। गुना की बात करें तो अठारह उन्नीस बीस रात के समय तो दिन में चौबीस पच्चीस छब्बीस सत्ताईस बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक, तीन दिन हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी, मौसम में बदलाव होगा, उतार चढ़ाव जारी रहेगा। यहाँ पर बताया जा रहा है कि खंडवा में बीस इक्कीस रात के समय दिन में अट्ठाईस उनतीस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन होगा। डिंडोरी में सत्रह अठारह रात के समय तो दिन के समय चौबीस पच्चीस के करीब तापमान रहेगा, पूरे सात दिन हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी रहेगी, मौसम में ठंडक और मौसम मिला जुला रहने के साथ परिवर्तन भी जरूर देखने को मिलेगा। होशंगाबाद में रात के समय बीस इक्कीस तो दिन के समय छब्बीस सत्ताईस अट्ठाईस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाएंगे, मौसम में ठंडक है, मौसम मिला जुला भी रह सकता है और परिवर्तन होने के आसार भी जताए जा रहे हैं। सिंगरौली की बात करें तो अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाएंगे, गुरुवार तक हल्की बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम मिला जुला ठंडा सोना देखने को मिलेगा। उमरिया में अठारह उन्नीस बीस रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाए रहेंगे, मौसम में परिवर्तन उतार चढ़ाव जारी है और तेज हवाओं के साथ मौसम में बदलाव होगा। रतलाम की बात करें तो उन्नीस बीस रात के समय दिन में पच्चीस छब्बीस बादल छाएंगे, दो दिन बरसात की गतिविधियों के साथ मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी है। राजगढ़ में उन्नीस बीस इक्कीस रात के समय दिन में छब्बीस सत्ताईस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी और बादलों के वजह के साथ परिवर्तन होगा। देवास में अठारह उन्नीस बीस रात के समय तो दिन के समय पच्चीस छब्बीस सत्ताईस के करीब तापमान रहेगा, बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक के उतार चढ़ाव जारी और मौसम मिला जुला रहेगा। छतरपुर में अठारह उन्नीस रात के समय तो दिन में पच्चीस छब्बीस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी रहेगा। अलीराजपुर की बात करें तो इक्कीस बाईस रात के समय दिन में सत्ताईस अट्ठाईस बादल छाए रहेंगे, मौसम में ठंडक उतार चढ़ाव जारी है और तेज हवाओं के साथ परिवर्तन होगा। बुरहानपुर में इक्कीस बाईस रात के समय दिन में अट्ठाईस उनतीस बादल छाए रहेंगे। भिंड में बादलों की वजह जारी रहेगी, सागर में बादल छाए रहेंगे, मौसम ठंडा सोना रहेगा। नीमच, दतिया, पन्ना, सीहोर, रीवा, सिवनी, शहडोल में बादलों के वजह के साथ पांच दिन हल्की बूंदाबूंदी। दमोह, टीकमगढ़, झाबुआ में बादलों के वजह के साथ छिटपुट बरसात। इंदौर में पूरे सात दिन बादल छाए रहेंगे। मुरैना में बादलों के वजह के साथ मौसम मिला जुला और ठंडा सोना देखने को मिलेगा। इसी के साथ बालाघाट में दोस्तों तीन से चार दिन बादलों के वजह के साथ बुधवार गुरुवार को बरसाती गतिविधियां जारी रहेगी। और वहीं दोस्तों मंडला में पूरे सात दिन बूंदाबूंदी बरसात की गतिविधियां जारी। छिंदवाड़ा में तीन दिन बादल, बुधवार गुरुवार को हल्की बूंदाबूंदी होगी। बैतूल में चार से पांच दिन बादल छाए रहेंगे और छिटपुट बरसात होगी।
अनूपपुर में पूरे सात दिन बादल छिटपुट बरसात उतार चढ़ाव जारी है। आगर में बादलों बादलों के वजह के साथ मौसम बदल सकता है, उतार चढ़ाव जारी और मध्य प्रदेश का मौसम बदला बदला सा और उतार चढ़ाव जारी रहने के आसार भी जताए जा रहे हैं। अगर आप भी मध्य प्रदेश में रहते हैं तो कौन से ज़िले, गाँव या शहर में रहते हो और आपके यहाँ पर दोस्तों बरसाती गतिविधियाँ बूंदाबूंदी देखने को मिली कि नहीं, हमें कमेंट करके ज़रूर बताना। तो यह था पूरे के पूरे दोस्तों जो है मध्य प्रदेश का मौसम। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।